जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं अपकमिंग तीन बड़ी भर्ती के बारे में, यानी कि डिफेंस सेक्टर की तीन बड़ी जो भर्ती आपका होने वाला है, यानी कि आने वाला आपका जो वैकेंसी है। सबसे फर्स्ट जो आपका भर्ती है SSC GD का, इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट वैकेंसी है CRPF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, और इसके अलावा ट्रेड्समैन का, और इसके अलावा जो नेक्स्ट आपका भर्ती है ARMY MES का, यानी कि मिलिट्री इंजीनियर सर्विस का। तो आज की इस वीडियो में इन तीनों भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको बताएंगे और इसकी फॉर्म आपका कब से शुरू होगा, यानी कि इसकी फॉर्म अप्लाई डेट कब से शुरू होगा, और साथ ही साथ इसका सिलेबस क्या है ये भी आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो अगर आप भी डिफेंस सेक्टर में जाना चाहते हैं, यानी कि डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं, तो ये आप सभी के लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है डिफेंस सेक्टर ज्वाइन करने के लिए। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। दोस्तों सबसे फर्स्ट भर्ती की यहाँ पे बात करें तो वह है SSC GD की। आप सभी को बता दें SSC GD के अंतर्गत चौरासी हजार चार सौ पाँच पदों पर आपका भर्ती आने वाला है। हालांकि जो पोस्ट की संख्या है ये कन्फर्म नहीं है, लेकिन अभी SSC GD के अंतर्गत जो पोस्ट अभी वैकेंट है यानी कि खाली है, उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो चौरासी हजार चार सौ पाँच पोस्ट पर आपको भर्ती देखने को मिल सकता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें कौन से डिपार्टमेंट में कितना पोस्ट खाली है, तो CRPF के अंतर्गत उनतीस हजार नौ सौ पचासी पोस्ट खाली है, यानी कि सबसे ज़्यादा आपको इसी के अंतर्गत देखने को मिलेगा, क्योंकि आप सभी को पता होगा पिछले बार जो भर्ती आपका आया था 2021 में, उसमें CRPF का वैकेंसी जारी नहीं किया गया था, इसलिए इस साल जो है CRPF का पोस्ट आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। बीएसएफ के अंतर्गत उन्नीस हज़ार दो सौ चौवन, आईटीबीपी के अंतर्गत तीन हज़ार एक सौ सतासी और इसके अलावा असम राइफल्स के अंतर्गत नौ हज़ार छः सौ उनसठ आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा। सीआईएसएफ के अंतर्गत दस हज़ार नौ सौ अठारह और एसएसबी के अंतर्गत ग्यारह हज़ार चार सौ दो और एनआईए और एसएसएफ का अंतर्गत अभी जो पोस्ट वैकेंट है उसकी जानकारी नहीं है, लेकिन आप सभी को बता दें इसमें ज़्यादा पोस्ट नहीं रहता है, दो सौ से चार सौ के बीच में जो है आपको इसमें पोस्ट देखने को मिल सकता है। तो इतने पोस्ट पर जो है आपका भर्ती होने वाला है, यानी कि अपकमिंग है। इसके बाद दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो अठारह से तेईस आपका एज लिमिट रहेगा और एक बारह दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग आपका एज काउंट किया जाएगा। एस सी एस टी को पाँच बरस, ओबीसी को तीन बरस का एज में रिलैक्सेशन। क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिंपली टेंथ पास है किसी भी बोर्ड से तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। रनिंग इसमें पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में और लद्दाख रीजन के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर साढ़े छः मिनट में। चेस्ट अस्सी से पचासी और वेट जो है हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग। फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में और लद्दाख रीजन के लिए 800 मीटर चार मिनट में। वेट जो है हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग मापा जाएगा। हाइट की बात करें तो जो है आपका 170 सेंटीमीटर, ऑल इंडिया एसटी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है वहाँ से अगर बिलोंग करते हैं तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन और एसटी और नॉर्थ ईस्ट के लिए एक सौ पचपन।
सैलरी इसमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ से आपका शुरू होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में सीबीटी एग्जाम होगा, फिजिकल होगा, डॉक्यूमेंट होगा, मेडिकल होगा, देन फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसमें यहाँ पे इसका सिलेबस की बात करें तो 0.25 आपका निगेटिव मार्किंग रहेगा, 100 इसमें प्रश्न रहेंगे 100 नंबर का और 90 मिनट आपको समय मिलेगा। प्रश्न आपका general intelligence and reasoning, general knowledge and awareness, mathematics या English या Hindi में से कोई एक आप ले सकते हैं। सभी से 25-25 प्रश्न आपका यहाँ पे रहने वाला है। टोटल 100 प्रश्न 100 नंबर का और 90 मिनट समय मिलेगा। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आपको अपना तैयारी करना है। अगर आप SSC GD में जाना चाहते हैं तो आप सभी अपना तैयारी आज से ही शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपका वैकेंसी की जो डेट है वह कन्फर्म हो चुका है। अप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपया आपको लगेगा, S C S T female को एक भी रुपया नहीं लगेगा। इसकी फॉर्म की बात करें तो 10/12/2022 से आप सभी अप्लाई कर सकते हैं और 19/1/2023 तक इसका फॉर्म चलेगा। और इसकी जानकारी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी के तरफ से दिया गया है। तो दोस्तों इस दिन से जो है आपका फॉर्म शुरू हो जाएगा ऑनलाइन मोड से और इसका एग्जाम मार्च अप्रैल 2023 में होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, एसएससी CAPF यानी कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं, तैंतालीस सौ पदों पर जो आपका भर्ती रिलीज किया गया था उसका अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। आप सभी को बता दें यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें 10 आपको प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएगा और इसके अलावा प्रीवियस ईयर का 7 सॉल्व पेपर भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। और आप सभी को पता है किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए प्रैक्टिस सेट लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और आप सभी को बता दें इसमें जितने भी प्रैक्टिस सेट है और प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर सभी का जो है आंसर और सॉल्यूशन भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या आप सभी अपने नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट वैकेंसी है वह है CRPF के तरफ से। आप सभी को बता दें CRPF के तरफ से ट्रेड्समैन और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट पर आपका नई भर्ती होने वाला है। ये एक अपकमिंग वैकेंसी है जिसमें टोटल आपको 5875 यानी कि अंठावन सौ पचहत्तर पोस्ट पर आपको भर्ती देखने को मिलेगा। आप सभी को बता दें इसमें ट्रेड्समैन के अंतर्गत 5000 अप्रॉक्स में आपका वैकेंसी रहेगा और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के अंतर्गत 875 आपको पोस्ट देखने को मिलने वाला है। इसके बाद दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो ट्रेड्समैन के लिए 18 से 23 और एससीएम के लिए 18 से 25, एससी एसटी को 5 वर्ष का रिलैक्सेशन और ओबीसी को 3 वर्ष का रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्रेड्समैन के लिए टेंथ पास आउट होना चाहिए और साथ ही साथ जिस भी ट्रेड के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस ट्रेड से रिलेटेड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना आवश्यक है। जैसे कि मान लीजिए कुक के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो कुक ट्रेड से रिलेटेड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपसे मांगा जाएगा मिनिमम 1 ईयर का, तो आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना आवश्यक है।
इसके अलावा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की बात करें तो सिंपली ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड्समैन के लिए हाइट 170 रहेगा, ऑल इंडिया एसटी के लिए एक और नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लिए एक सौ पैंसठ। यहाँ पे फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन और एसटी और नॉर्थ ईस्ट के लिए एक सौ पचपन। यहाँ पे एससीएम की बात करें आपका जो वैकेंसी रहेगा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो आपका भर्ती है, इसके अंतर्गत जो आपका हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, ऑल इंडिया एसटी के लिए 160, नॉर्थ ईस्ट के लिए 160 और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर रहेगा। इसमें पेमेंट आपका लेवल फोर का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से शुरू होगा। सबसे पहले इसमें रिटन एग्जाम होगा और यहाँ पे फिजिकल टेस्ट आपका होगा, then document verification, then medical और देन फाइनल मेरिट लिस्ट। यहाँ पे आप सभी को बता दें एससीएम के अंतर्गत आपका स्किल टेस्ट भी होगा, तो स्किल टेस्ट जो है रिटन एग्जाम के बाद आपका होने वाला है। और ट्रेड्समैन के लिए आपका रिटन होगा, फिजिकल होगा, डॉक्यूमेंट होगा और इसके अलावा आपका ट्रेड टेस्ट भी इसमें कंडक्ट कराया जाएगा ट्रेड्समैन के अंतर्गत। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रहेगा और S C S T female को एक भी रुपया नहीं लगेगा। इसकी फॉर्म जो है ऑनलाइन मोड से आप अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पे बात करते हैं कि इसकी फॉर्म कब से शुरू होगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें इस भर्ती का काफ़ी स्टूडेंट इंतजार कर रहे हैं और CRPF की जो आपका ये भर्ती है सितंबर या अक्टूबर मंथ में आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि कन्फर्म डेट अभी आपको नहीं बता सकते हैं, लेकिन जो टेंटेटिव यानी कि एक्सपेक्टेड जो डेट है वह सितंबर के लास्ट वीक तक यानी कि इस मंथ के लास्ट वीक तक, या हो सकता है कि अक्टूबर मंथ में जो है इस भर्ती का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। और CRPF के तरफ से अभी तक इस साल में जो है इस साल कोई भी भर्ती आपका रिलीज नहीं किया गया है और ये जो आपका भर्ती है ये आने वाला है। तो दोस्तों ये भी भर्ती आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, इसलिए इसकी तैयारी अगर आप सभी करना चाहते हैं तो शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ये भर्ती बहुत जल्द आपका आने वाला है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट अपकमिंग वैकेंसी है वह है ARMY MES के तरफ से, यानी कि मिलिट्री इंजीनियर सर्विस के तरफ से, जिसमें टोटल आपको पोस्ट 6670 यानी कि छियासठ सौ सत्तर आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। और इसके अंतर्गत फ्रेशर कैंडिडेट के लिए जो आपका वैकेंसी है पैंतालीस सौ इक्यानवे रहेगा और डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट है उनके लिए दो हज़ार उनासी आपका पोस्ट देखने को मिलेगा। और इसके अंतर्गत यहाँ पे पोस्ट नेम आप सभी देख सकते हैं, जेई सिविल की पोस्ट रहेगा, ड्राफ्टमैन का रहेगा, सुपरवाइजर का रहेगा, इसके अलावा स्टोर कीपर का रहेगा, यूडीसी का रहेगा, एलडीसी का, स्टेनो का, इसके अलावा सीएमडी का। और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे काफ़ी सारे पोस्ट है, एमटीएस का, चौकीदार का, इसके अलावा मीटर रीडर के लिए, इसके अलावा मेट के लिए जो आपका मेट की भर्ती है इसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट आपको देखने को मिलेगा पैंतीस सौ तिरसठ। कैनमैन के लिए एक आपका पोस्ट रहेगा, टोटल पैंतालीस सौ इक्यानवे फ्रेशर के लिए और डिपार्टमेंटल के लिए दो हज़ार उनासी।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो इसमें 18 से 27 आपका एज लिमिट रहेगा। एस सी एस टी को पाँच बरस और ओबीसी को तीन बरस का एज में रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा। इसमें से कुछ पोस्ट के लिए जो है आपका 18 से 25 भी एज लिमिट रहेगा और कुछ पोस्ट के लिए 18 से 27। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करें तो एलडीसी के लिए ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यूडीसी के लिए ग्रेजुएट पास है तो आप सभी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आपको होना चाहिए। स्टोर कीपर के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए और साथ ही साथ एक्सपीरियंस जो है इस ट्रेड में। स्टेनो टू के लिए ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पियोन के लिए टेंथ पास है तो फॉर्म अप्लाई आप कर पाएंगे। चौकीदार के लिए टेंथ पास, सफाई वाला के लिए टेंथ पास और साथ ही साथ वन ईयर का एक्सपीरियंस आपसे मांगा जाएगा। इसके अलावा जो मेट की आपका भर्ती है इसमें टेंथ पास है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, या इसके अलावा आईटीआई पास आउट है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों सीएमडी की जो भर्ती है इसमें टेंथ पास, कैनमैन के लिए टेंथ पास और मीटर रीडर के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए। तो ये इसका क्वालिफिकेशन है। सिलेबस की बात करें तो इसमें हंड्रेड प्रश्न पूछे जाएंगे, 125 नंबर का और 120 मिनट आपको समय मिलेंगे और ओ एम आर बेस्ड आपका रिटन एग्जाम इसमें होगा। तो अगर आप सभी इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो इसकी तैयारी आप सभी कर सकते हैं, क्योंकि इसका शॉर्ट नोटिस आ चुका है। इसका सिलेबस देख लीजिए, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25, जनरल अवेयरनेस एंड English से 25, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 और स्पेशल टॉपिक की बात करें तो जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपका 25 रहेगा, 50 नंबर का, और बाकी ये सभी प्रत्येक एक एक नंबर का रहेगा। और स्पेशल टॉपिक के जो प्रश्न है वो प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का रहेगा। इसमें जो है 120 मिनट आपको समय मिलेंगे। तो आप इस सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है आप सभी अपना ARMY MES की तैयारी कर सकते हैं। पेमेंट इसमें लेवल फोर का मिलेगा, अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सैलरी आपका रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस में O M R based exam होगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट, मेडिकल और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसके बाद दोस्तों इसकी फॉर्म की बात करें तो इसका फॉर्म जो है आपको नेक्स्ट मंथ में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अभी जो है इसका शॉर्ट नोटिस आया है जिसमें भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स जो है, यानी कि कौन से ट्रेड के अंतर्गत कितना पोस्ट है उसका डिटेल्स दिया गया है। तो इसका फुल नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है। आपको नेक्स्ट मंथ में इसका भर्ती का फुल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। ये एक एक्सपेक्टेड डेट आपको बता रहे हैं क्योंकि ये एक अपकमिंग वैकेंसी है, कन्फर्म ये डेट नहीं है, लेकिन हो सकता है कि अक्टूबर मंथ में जो है इसका फुल नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। ये जितने भी भर्ती आपको बताए हैं सभी अपकमिंग वैकेंसी है, अभी आपका ये भर्ती नहीं आया है, अपकमिंग ये सभी भर्ती जो है आपका आने वाला है। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।